Hello everyone Welcome to Radiance Institute और आज का हमारा जो लेक्चर है वह होने वाला है इंडिया के कोल क्रैसिस के बारे में और इसका सारा मतलब क्या है यह क्रैसिस एक्रैसिश अप्रिजिनेट कहां से हुई और आज्चिली में इस क्रैसिस है यह शॉटेज है और क्रैसिस का मतलब क्या होता है तो खेर इससे पहले हम लोग यह जानेंगे, कि बार शुरू कहां से हुई, दरसल Central Electricity Authority ने अब रिसेंटल एक रिपोर्ट पब्लिश करी और उसमें जो डेटा था, उसमें यह था कि इंडिया के जितने thermal plants है, 135 के गरीब, उनके सबके मिलाके जो stocks है, cold stocks हैं, वो सिफ चार दिन के करीब के बचे हैं, अब यह जब new सामने आई तो अचानक से बहुत alarming situation create हो गई, और 135 है, thermal plants है, उनमें से करीब 112-114 plants जो थे, वो तो in fact critical to super critical reserves के base पे काम कर रहे थे, उनके जो cold reserves काफी ज्यादा कम हो चुके थे, critical से sub-critical हालत में आ चुके थे, अब government जो है, at a nominal level, government जो है, वो mandate कर 10 दिन का stock maintain करके रखे, अभी कुछ समय पहले था कि 2 weeks की time limit थी, but उसको reduce करके 10 दिन कर दिया गया, और इसके बावजूद भी, जो report में data आया, उसके साब से 4 दिन का stocks बचा है, तो यह situation आई, और issue यह है कि हमारे cold stocks, अगर हमारे cold reserve कम होते भी हैं, तो फरक क्या बढ़ता है, क्योंकि energy तो हम hydro energy, solar energy, nuclear energy, इनका ratio थोड़ा-थोड़ा कम है, फीक है, but यहां से भी तो generate करते है energy, coal से ऐसा क्या हुआ, तो issue यह है कि इंडिया की energy requirement है, उसमें से 70% जो है, वो coal से आती है, कि koela जाएगा, फिर वो plant में energy convert करेगा, थोड़ा thermal conversion होगा उनका, तब जाके बिजल energy produce होगी और वो further distribute करी जाएगी, तो 70% जो energy ने जाएगा, वो coal से आ रही है, अब ऐसी situation में, अगर coal results हमारे चार दिन के बचेंगे, तो एकदम critical situation तो ही है, तो खेर इसको भी address करा गया, और अब हम देखेंगे कि यह situation आई कैसा है, अचानक से ही एकदम पता लगता है कि इं इंडिया का 2018 से, जो domestic production है, coal का, वो काफी कम है, वो कम है, वो constant पे चल रहा है, secondly, हमने अपना import dependency को reduce करने के लिए, अपना balance of trade को improve करने के लिए, हमने अपना imports को थोड़ा reduce कर दिया गया था, और 2016 से यह लगतार imports को हमारा coal का, वो reduce हो रहा है, अब क्या हुआ हुआ, यह situation ठी ठीक है, ऐसा चल रहा था कि हमारा production भी थोड़ा low है, और imports भी degrees हो रहे है, ठीक है, बट अचानक से क्यों, तो अचानक से इसलिए कि अभी 2020 साब को पता होगा, pandemic की वजह से काफी economic में turmoil रहा है, तो अभी second wave के बाद जब economy हमारा थोड़ा revive होना शुरू हुई है, ठीक है, इ household level पर, तो हर जगा से energy की demand जब बढ़ने लगी, तो given these two primary situations, वो एक shortage की situation सामने आई, और इसी को फिर crisis basically means कि एक shortage हो गया, जैसे अगर हमको 1000 metric ton का coal चाहिए है हर रोज का, तो हम 800 metric ton produce कर पा है, 800 metric ton जो है वो available हो पा रहा है, और production में problem यह है कि ऐसा नहीं है कि इंडिया के पास coal reserves नहीं है, इंडिया की अगर हमको बता हूँ, तो 300 billion metric ton के करीब है, और एक साल में हम लोग 1 billion metric ton consume करते हैं, अगर हम data के हिसाब से चलें, तो ऐसा नहीं कि खतम हो गया हमारा कोईला, कोईला बस उसका production और usable form में आने में थोड़ा disruption होने लग रहा है, अब चलिए ये बात तो labor में, और कुछ weather influence ये हुआ कि mines में flooding होने लग गई, तो उस वज़ा से वहाँ पर जो labor है वो जाके काम नहीं कर पाई, पानी भर गया पूरी खान में, तो ये सारी situation एक के उपर, एक के बाद एक overlap होने लगी, अब अगर हम power sector की बात करें, coal का तो simple है कि ठीक है production को थोड़ा अब नहीं होगा कि discoms हो गएरा जो है, वो हमेशा loss में चल रहे हैं, तो इनके साथ कुछ structural issues हैं, जिनको address करने के लिए, जिनको eliminate करने के लिए, हमें structural reforms की ज़रूरत पड़ेगी within the power sector, अभी scene यह है कि, जब भी elections होते हैं, किसी state election होता है, central election होता है, तो power भी एक काफी discussed subject हो subsidized rates पे देंगे, in fact, कहीं बार तो यह होता है कि, इतने units से electricity हम लोग free में देंगे हैं, अब देखिए, अगर इसके आप समझना चाहें, मान लिजे कि एक unit electricity produce करने में, बुछ 10 रुपे लगते हैं, ठीक है, अब अगर free में दिया, तो 0 rupees में consume हो गई है, जो use कर रहा है, consumer जो बुछ 10 रुपे पे करें, subsidized किया तो मान लिजे कि 6 रुपे पे करें, ठीक है, अब यह customer की जेप से तो इतना रुपे आ गया है, subsidized या जो भी, but इसको produce होने में तो 10 रुपे लगे है, वो 10 रुपे कौन भरेगा, और यह सारा जो पैसा है, यह discom के पास आकर रुख जाता है, और discoms होते हैं, distribution companies, जो power जो उनके पास आती है, उसको further distribute करने का पूरा उसका logistics से वो लोग समालते हैं, और वो power जो आती है, उसको generate हुई coal के थूप, और वो coal प्रवाइट किया, coal India Limited ने है, तो यह पूरी change हो है, यह develop हो जाती है, और सारे के सारे debt में आना शुरू हो हो जाते हैं, coal India Limited जब पैसे मoungeता है, coal India Limited को पैसे लेने होते हैं, discoms को पैसे लेना होते है, consumer के पास से, consumer को subsidized electricity मील चुकी है, तो discoms चेला है generate करते हैं that is only 70% of their production costs तो अभी आप लगातार कुछ सालों में महिनों में अगर आप cover करेंगे इसको तो अब देगे कितने ज्यादा debt उनके उपर इकटी हो जाती है अब given this political influence और discoms के present condition और in fact coal India limit की भी तो क्या होता है कि private investment आती नहीं है फिर power sector में और in fact आई भी नहीं है जादा काफी जादा जबकि government ने काफी steps उठाया है कि distribution companies को दे दिया जाए और privatize किया जाए मतलब at least कुछ हिस्सा पूरे power sector distribution वगरा privates देख लें बट जादा privates इधर आते नहीं क्योंकि यह एक ऐसा sector है जहां पर profits आने बनना काफी time ले सकता है यह in fact आपके जो खर्चें वही पूरे होने में time लग सकता है तो इसलिए private investment नहीं आती जो कि काफी जादा important है for economic growth, economic development, poverty elevation, all that क्योंकि आपने देखा होगा कि कोई भी sector अगर liberalize किया जाता है जहां पर चाहते हैं कि profits बढ़ें उस sector में privatization allowed कर दिया जाता है तो power sector में भी कर देना चाहिए but for some various reasons वो नहीं हुआ फिलाल अपने आपको topic क्या स्पास पे रखते हुए आप देने नोटिस कर रहा होगा आपने कि जितने जो major companies हैं power sector में वो public sector companies हैं और public sector companies जो होती है they are not profit driven profit driven तो इनके और भी जादा बुरी situation है तो इनके losses mount होते रहते हैं या profits reduced होते रहते हैं but एक foolproof solution नहीं हो पाता इस चीज का given that political interference and everything तो इस सब के चलते एक financial incentive की कमी है power sector में जिसको address करना काफी जादा जरूरी है इकरा जो credit rating agency है इंडिया की उसने एक report निकाली थी कुछ समय पहले उसमें उसमें उनोने बताया था कि जुतनी भी discoms इंडिया में private public sector गी उनके ओपर overall debt जो है वो 6 trillion rupees की हो जाएगी by the end of this fiscal year 2021-22 6 trillion rupees का मितलब 6 lakh crore रूप है तो काफी बहुत बड़ा amount हमारा debt में ही फसा हुआ है जिसको rotate करना economy में revolve करना बहुत जादा important है और उसका भी कोई foolproof solution नहीं निकल पाया है तो और secondly जो coal India Limited है जो की लगभग 80% coal प्रवाइट करती है सारे companies को उसको 21,000 crore rupees due है by the power generators and distributors तो 21,000 crore मतलब लगभग 3 billion dollars तो coal India Limited भी debt में है उसको power generator से और discoms से पैसा लेना है तो इसमें reforms लाना काफी जादा important है और वही एक solution भी है और ऐसा नहीं है कि अब तक कुछ नहीं हुआ जैसे fossil fuel consumption को reduce करने के ओपर काफी जोर दिया जा रहा है तो this is again की eco-friendly measures आएंगे तो coal पर dependence हमारा reduce होगा गर्मेंट जो है काफी नच करिया citizens को कि हम लोग non renewable energy से हटके renewable energy पर आ जाएंगे ताकि हमारा power consumption जो हो वो coal से हटके renewable पर आ जाएगा solar हो जाएगा तो इससे क्या होगा हमारा coal पर dependence कम हो जाएगी तो जो situation आई है कि अचानक से हम बारे coal reserves कम हो गए है ऐसी situation in near future आना ऐसे chances काफी reduce हो जाएंगे और गवर्मेंट ने अभी अलाओ किया था कि जो कोल हम import करते हैं mostly वो काफी high quality का होता है, anthracite type का उसको हम थोड़ा blend कर सकें domestic कोल के साथ ताकि उसका usage काफी जादा, जो कोल का usage है वो काफी efficient और effective हो जाए और इसी dire situation अचानक से एकदम से ना खड़ी हो और in fact अभी कुछ समय पहले अगर आपनों ध्यान दिया हो तो MMDR Act को Mines and Minerals Data Regulation Act को amend किया गया था, ताकि captive mining को खतम किया जा सकें और फिर जो mine किया जाएगा उसको other purposes के लिए भी बेचा जा सकेंगा, यूज किया जा सकेंगा तो that was again for better use of coal, better and efficient use of coal तो क्योंकि मेना अच्छी साब को बताया कि इंडिया के पास coal reserves की कमी नहीं है बस उसका production की और usage की थोड़ा supply chain इन सब कर problems है तो इनको address करना ज़रूरी और MMDR Act को amend करना was a step in that direction और एक major चीज जो खेरी स्लाइड में नहीं होना चाहिए बट आप उको मैं समझाना चाहूँगा कि market forces को क्यों हम allow नहीं करते हैं, determine करना क्योंकि power consumption जो है वो economic growth के लिए, development के लिए किसी किसी situation in economy के revival तक के लिए हमारा power का एक affordable level पे रहना काफी important होता है जैसे fuel को market forces के ओपर छोड़ दया गया तो काफी हम देख रहे हैं उसमें काफी fluctuations रहती है तो power के साथ यह afford नहीं किया जा सकता और given that कि India एक emerging economy है और PPP के हिसाब से it is the third largest economy I mean before the pandemic it was top five में वो काफी समलो से है और economic potential काफी जादा हाई है तो हम power sector में market forces को एकदम वो नहीं कर सकते कि full liberty दे दे बट हाँ काफी जादा काफी levels पे हम लोग को यह जो supply chain का issue है और production का issue है इसको address करना काफी जादा जरूरी है ताकि ऐसी situation in near future ना है और हमारे economic की जो trajectory हमने pick up करी है वो हमारी continued रहा है तो यह था इसके बारे में कि coal crisis actually में shortage है it is not कि इंडिया के coal reserves खतम हो गए है and I hope आपको काफी clarity आई होगी इस topic में कि crisis और shortage के बीच में अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को like share and subscribe जरूर करेगा thank you thank you for watching